Well hello दोस्तों, welcome to your channel exporting ideas. दोस्तों आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरह से घर बैठे अपने स्मार्टफोन की मदद से पिछले 6 महीने में प्राप्त किया हुआ राशन आप देख सकते हैं। तो आइए करते हैं इस वीडियो का श्री गणेश। दोस्तों सबसे पहले आपको अपने स्मार्टफोन में प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। उसके बाद सर्च टैब में टाइप करना है mera ration. उसके बाद आपको इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको अपना एक्सेस लोकेशन अलाउ कर देना है। तो आपके सामने इस तरह का यूज़र इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पर आपको माई ट्रांजैक्शन पर क्लिक करना है। अगर आपको आपका ration card नंबर याद है तो आप यहाँ पर टाइप कर लीजिए। अगर आपको याद नहीं है तो एक बार बैक जाइए और उसके बाद नो your entitlement पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर डालना है। उसके बाद आपको यहाँ सबमिट पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको यहाँ आपके ration card नंबर दिख जाएगा और साथ ही साथ आपकी सारी इंटाइटलमेंट डिटेल्स भी मिल जाएगी कि आपको क्या राइस की कितनी क्वांटिटी मिलनी है, वीट की कितनी क्वांटिटी मिलनी है। आप ration card नंबर यहाँ से अपने नोटबुक में लिख लीजिएगा। उसके बाद बैक जाकर आपको माई ट्रांजैक्शन में जाना है और उसके बाद ration card नंबर आपको यहाँ लिखना है। नंबर डालने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट करते ही आपको यहाँ ट्रांजैक्शन दिख जाएगी। ये जो ट्रांजैक्शन है आपको सिर्फ last 6 मंथ की दिखेगी, जहाँ आपको sales state, transaction type, sales FPS ID, sale date, कितनी क्वांटिटी में आपने राइस कलेक्ट किया और कितनी क्वांटिटी में आपने वीट कलेक्ट किया, आपको यहाँ दिख जाएगी। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो प्लीज़ करके मेरे इस वीडियो को लाइक कर देना और इसे शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जागरूक बने, आगे बढ़े। धन्यवाद।